नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडेन रेसिपी में। तो चलिए Without Creem, बिना मशीन, बिना ताम झाम के ये कस्टर्ड मार्बल icecream की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। यह बच्चों को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। बच्चे क्या इस तरह से बनाएंगे तो बड़े भी मांग मांग के खाएंगे। तो चलिए, देखने से एकदम स्मूथ कट रहा है या मुंह में जाते मक्खन की तरह घुल जाएगी दोस्तों। तो ये बिल्कुल डिफरेंट तरीक़ा से मैं बनाई हूँ, पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी ये रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको देखिए, मैं इस तरह से आपका टेक्सचर दिखा रही हूँ। अगर वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो दोस्तों तो एक लाइक तो बनता ही। और वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें, जब भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक ज़रूर पहुँचे। तो देखिए, इस पर चॉकलेट क्रश मैं डाल दी हूँ, थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल के इस तरह से। तो देखिए, ये Custard mango वाला है, तो कस्टर्ड में ही एक पैकेट अलग से मैंगो वाला फ्लेवर वाला दिया था, तो मैं इसी का बना रही हूँ क्योंकि बच्चों को मैंगो वाला टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब वेनीला ही है, वेनीला कस्टर्ड में ये दिया था, तो इसमें हम पानी डाल रहे हैं। आप नॉर्मल दूध हो तो आप डाल सकते हैं। तो दूध मेरा फ्रिज का था तो इसलिए मैं नहीं डाली हूँ, बहुत ज़्यादा पानी नहीं। और वन फोर्थ है, इसी में दो चमचा से अढ़ाई चमचा मैं मिल्क पाउडर डाली हूँ। और दूध जो मैं यूज करने वाली हूँ बहुत ही अच्छे से ये गाढ़ी कर दी हूँ मैं। ये हाफ़ के जी दूध है, एक के जी का मैं हाफ़ के जी मतलब ज़्यादा अच्छे से सुखाई हूँ और इसमें मिला दी हूँ कस्टर्ड। तो ये क्रीम वगैरह मैं नहीं डालूँगी, तो इस तरह से ही दूध को ज़्यादा ताड़ ले। और ये कॉर्न स्टार्च है, तो कॉर्न स्टार्च भी दो चमचा डालें, ये ऑप्शनल है। इससे icecream थोड़ी स्मूथ और सॉफ्ट बनती है, इसलिए इसमें पता नहीं चलेगा कि ये कॉर्न स्टार्च है, इसमें टेस्ट पता ही नहीं चलता है। आज छोटे चम्मच से मैं दो चम्मच ही ली हूँ। बस तीन से चार खौलान आएगी तो ये बन के तैयार हो जाएगी। और ये टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाली हूँ दोस्तों। और पहले से दूध को गाढ़ा कर ले, मतलब खौला के हाफ कर ले अगर एक के जी का बना रहे हैं। और ये बनने को अब तैयार हो गई है, तब भी ये होममेड मैं मलाई डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है क्योंकि ये बच्चों के लिए है तो थोड़ा हेल्दी ऑप्शन होना ही चाहिए। अगर आपके पास व्हिप क्रीम है तो आप ज़रूर डालें, इससे icecream का टेक्सचर बहुत बहुत हाई हो जाता है। तो ये एक सांचा मैं ले ली हूँ, इस तरह मैं डाल दूँगी। तो इसको मिक्सी में चर्न ज़रूर करें। चर्न करने से ये होता है ना कि जमने के जब कस्टर्ड ठंडी होती तो बहुत ये हो जाती है, थिक थिक लगती है। चर्न कर लेने से एकदम स्मूथ टेक्सचर आ जाता है। तो इससे icecream बहुत बहुत ही अच्छी बनती है। तो दो से तीन मिनट ज़रूर चर्न करें इसको। आप इस वक्त इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, पर बच्चों को उतना पसंद नहीं है तो इसलिए ये सादी ही बन रही है इस तरह से।
ये बन के तैयार हो गई है। और दूसरा मैं इस तरह से एक टिफ़िन में डाल के सेट कर दूँगी। देखिए, देखने से इसका टेक्सचर कितना क्रीमी, कितना रबड़ीदार लग रहा है। टेक्सचर से ही पता चल रहा है ना कि ये कितना सॉफ्ट बन के तैयार होगी। ये बहुत अच्छी बनी भी थी दोस्तों। इस तरह से आप चॉकलेट सिरप भी डाल सकती हैं या हर्षी सिरप, जो बच्चों को बेहद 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 पसंद है। तो इस तरह से डाल के एक पैटर्न मैं मार्बल का बनाऊंगी। नीचे तो बनेगी ही, ऊपर भी बन जाएगी। और जब icecream में कट लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी एक पैटर्न उभर के आती है। इस तरह से जिग जैग कर दे। दोस्तों, कहीं से भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिए। बिल्कुल डिफरेंट तरीका से मैं icecream आपको बताई हूँ। आइए, बिना ताम झाम के ये बन के तैयार होगी। इस तरह से बहुत कुछ इसमें ना मशीन लगाना, ना क्रीम लाना। क्रीम अभी गर्मी में ख़राब हो जाती है, बहुत ज़्यादा लाइन भी कटी रहती है। ये क्रीम को फ्रीज़र में रखना पड़ता है, नहीं तो ये नीचे वाले में ख़राब हो जाती है। तो इस तरह से सिल्वर फॉइल लगा के दोनों को तो रात भर मैं छोड़ दी थी दोस्तों। तो इस तरह से देखिए अब जम भी गई है। तो कोशिश करें कि रात भर ज़रूर डालें। मेरे से एक गलती हो गई थी, इसमें हमको नीचे बटर पेपर लगा देना चाहिए था ताकि icecream निकालने में बहुत बहुत आसानी हो जाए। तो देखिए इस तरह से मोल्ड से मैं icecream निकाल के दिखाई हूँ। तो मैं पूरी icecream निकाल के नहीं दिखाई हूँ, सब मेल्ट होने लगेगा। हम हमारे तरफ झारखंड में forty three forty four temperature है, तो बहुत जल्दी मेल्ट हो जा रही है और लोड शेडिंग भी होते रह रहा है। इस तरह से इस तरह से चाकू से चारों तरफ घुमा के एक बार कर लें तो निकलने में आसान हो जाएगी। कोश अगर अगर आप बटर पेपर वगैरह लगा देते हैं तो आराम से सिल्वर फॉइल या बटर पेपर लगा देंगे ना तो आराम से ये निकल जाएगी। तो बहुत मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, पर हमको थोड़ी सी थपथपाना पड़ा, थोड़ा रुकना पड़ा, तब ये जाके बाहर निकली। मैं वीडियो विदाउट स्किप किए हुए आपको दिखा रही हूँ, इसलिए मैं बोल रही। देखिए कितना सुंदर टेक्सचर बन के आया है और बहुत बहुत अलग डिज़ाइन बनी थी। और देखने से बहुत सुंदर, जब कट लगाएंगे तो और भी। ऐसी के ऊपर आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह छिड़क दें जो पसंद है, और चॉकलेट क्रश वगैरह डाल दें तो और भी टेस्टी बन जाती है। आप डेकोरेट अपने तरीक़ा से करें, जो आपकी फैमिली को खाना पसंद हो उस तरह से आप करें। इसका कट देखिए कितना मक्खन की तरह कट रही है, सॉफ्ट कट जा रही है और मुंह में जाते ही घुल जाएगी दोस्तों। इतना टेस्टी बन के तैयार हुआ था ना। और ना क्रीम का झंझट, ना व्हिपिंग मशीन का ज़रूरत। अब मैं किसी चीज़ के यूज़ नहीं की हूँ, फिर भी इतना टेस्टी, इतना एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे तरीके से, तो ही आपको पता चलेगा। ये खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी है। मैंगो फ्लेवर बहुत, मतलब बिना मैंगो का ही बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। तो इस तरह से थोड़े से ऊपर से चॉकलेट क्रस्ट भी मैं डाल दूँगी क्योंकि बच्चों के लिए बनाई हूँ तो थोड़ा बच्चों को जो पसंद है उस तरह से दें आप। हर घर की बनी हुई है तो ये Healthy है, किसी तरह का इसमें मतलब गलत मटेरियल नहीं मिलाया गया है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट।